कि जिम्मेदारी किसान नेताओं की है, योगिंदर यादव की है, राकेश टिकैत की है, गुनाम सिंग चरूनी की है, युदुवीर सिंग की है, इन सब की जिम्मेदारी है, जिनोंने बयान दिये भड़काओं। पार्तियरंता पार्टी को और भारत की सरकार को एक बहाना मिल गया, किसानों के ओपर एक बटा लगाने का, रूट्स को टैवर्ट किया गया, मिडवे, हम लोगों ने कल इंटरिव्यू सुने, बहुत से लड़कों ने बात करी, टीवी पे आकर गया, रूट जो डिसाइड ग्यारा बजे की बजाए, दस बजे निकले, क्या सचा ये, इसकी बताइए, आरे भाईया, बोलने दीजे, वी एम सिंग ने बोला, जो तैयर उट था, उससे दिल्ली पुलिस फीचे नहीं है, वी एम सिंग ने बोला, जो किसान नेता है, बोलिए, आपको, वी एम सिंग, वी एम सिंग को तो पहले इस समिती में लिया ही नहीं गया था, हाज जोडने के बाद-बाद में लिया गया था, जिस BKU भानू की आप बात कर रहे हैं, उसे पाँच आदमी कड़े होने वाला नहीं है, राकेश टिकैट जाड नेता है, किसान नेता है, दिल की बात करता है आपकी तरह एंकर नहीं, मेरी तरह प्रवक्तान की शब्दों को नाम लेकिन साथ दिन तक राकेश टिकैट ने राकेश टिकैट ने उसरे कहा है, किसान नेता है, दिल की बात करते हैं, उन्होंने दिल की बात करिए जाएंगे, बक्कल उतार दिये गए, आपने खुद मरा वो दिल की बात करते हैं जी राकेश टिकैट ने जो है कंड्रोल करके रखा एक राख्स करके रखाएगा हैं जिना देड़ पुलिस में जोड़ लोग उताथ हैं गरेस्ट करवाएगा है जूसे अपने जवागों कोने घृतार होंगे हैं लूगः कर आधिए अपने जवालो आपको पहले भी कहा आज तरंगे जंडे के अपमान का सवाल है जहां तक दीप शिद्दू की बात कर रहे हैं यहां एक और है उसका नाम मैं भूल गया हूँ उसकी बात कर रहे हैं जो पंजाब के अंदर पिछले चार साल से खालिस्तान के फेस्बुक पे खालिस्तान की फेस्बुक चला रहे पंजाब में हजारों बे गुनाह के जो कत्रे आम हुरे उनकी फेस्बुक चला रहे कैसे पहुंचे दिली में वो और पन्नू का परचार करते हैं पन्नू ने क्या कहा था तरंगे जंडे का अपमान करने के लिए बोला था क्यों उनको पहले गिफ्तार नहीं किया गया पंजाब के अंदर क्यों यहां तक आए वो क्यों यहां तक तरंगे जंडे का अपमान हुआ मैं फिर कहूं सारे परवक्ता को हाथ जोड़के हाथ जोड़के मेरी नवेदना आज हम राजनितिक डिसकाशन ना करें यह भारत माता का तरंगे जंडे का अपमान हुआ है जब तक हमारे पाद सबूत ना आ जाए किसी को गाली ग्लोच ना के दे किसी को बुरा बला ना कहे किसी को यह ना कहें यह फ़लाने के साथ था यह मुझे पूछी है पंजाब के अंदर खालस्तान की मुवमेंट के ख़लाब हम लड़े हैं वहां पे हमने वहां कुर्बानी दी और भी पुलिटिकल पार्टियों ने दी और भी खाएं मैंने अकेले नहीं इनकी CPI CPI M ने भी खाएं है सबने खाएं हैं पंजाब के अंदर बंब गोलिया खालस्तान की मुवमेंट क्या होती पता है मैं बार बार कह रहा हूं इस चैनल सब चैनलों के अंदर अरे इसका जम्मेदार कौन होगा लाना बहुत असान है दिल्ली के अंदर अरे बैरिकेर तो उन्हों ने अंबाला में तोड दिये थे आज महीना पेले बैरिकर तोड़े पैले नदी में फंक दिये थे उस वक कहा थे बई उस वक कहा थे नदो को चाष़ा्य कहा पो desktop की कि ती किसकी जम्यदारी थी हर चीज पूरिष के हर चीज सरकार के आप को चाम करते हैं हमारी जम्यदारी है पर कम्मिनिस्टों की लाशों का डियर लगाएगा आच की बात कर मैं वह त्रीफ मैं तरीफ कर रहा वह मैं वांक अगि मनतर में subject जिल्ली पुलिस प्रापमा खळे डे प्रकास ऩड़ हो आंप अमिध भी आमीच भाई है यहां पर यह CPIM वाले कह रहे हैं कि अमिज शाजी ने दिल्ली पुलीस ने यह करवाया यह क्या लॉजिक है यह क्या आर्गियूमेंट है मैं तो आप से पूछ रहा हूं यह क्या आर्गियूमेंट है यह 15,000 ट्रेक्टर हमने अमिज शाजी ने भीज़वाए यह भारती जनता के लोग हमें कहा रहे थे कि आरे कोई खालिस्तानी नहीं है यह तो नाइए तुम्हारी भी की हुई है जो इनको खालिस्तानी बोल रहे हूं सुप्रीम कोड तक में जाके नाइए ने बाकी जो हमारे गुप्चर एजनसी है उन्होंने कहा कि सीख और जस्टिस वाले इंफि पीजेपी वाले हैं रहे क्या मजाक मना के रखा हुआ है आप लोग एनार्किस्त हैं आप लोग एक्स्ट्रिमिस्त आप उपद्रवी आप देश को तोड़ना चाहते हैं भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशाला इंशाला यही आपका उद्देश है हम यह होने नहीं दें आप लोगों ने देश के साथ खिलवार किया है ना अब देखते जाओ तबी सीपी आएम वाले तुमने जो देश के साथ खिलवार की है ना यह जंडे लगा कर सीपी आएम के हमने जंडे लगा लिए पिछे पीजे लगा लगा ले तुम्हारे ट्रेक्टर के ओपर जंडे पीजे बीचे पीजे लगाए यह किसने लगाए थे लगाए थे लाजिक इतनी मतलब बुल मिलाकर पहले जबी आंदूलन चल रहा था तो देखिए इतना बड़ा अंदूलन है यह अंदूलन हर किसान है फिर अंदूलन में जब आप परमिशन मांगने के लिए गए तो फिर परमिशन मांगी बोला यह किसान है यह ट्रेक्टर रैली निकालना चाथे है ट्रेक्टर मार्च निकालना चाहते हैं 26 जनवरी निकालना चाहते हैं। जब वो रैली निकालने की इस्याजत मिल गाई। है किसाँ जो लोग जो मवाली थे ये पॉंच गए लाल किला aidsills थे पहँचा दिया दिन्ली पुलास वहां अपनी जान भचा रही थी आप पोर्स्ट कोसा देखिए कितनी विगंता इन लोगों ने करीैं कमाल की बात है पहले चोरी करते है फिर सीना जोरी करते है विवेक शिर्वास्टव जब रंगे हाथों पकड़े जाते हैं तो कहते हैं सर जुकाकर कि हां गल्पी हो गई जब रंगे हातों रेड हैंडिट पकड़े जाते हैं तो ये नहीं कहते कि देखिए मैं नहीं था ये कोई और था आपकी तस्वीर है जी आप कैसे बचेंगे इससे और किसान नेता उनकी जिम्मेदारी नहीं है जो किसान नेता वहां एग्रिमेंट पे साइन करके आए कि 40 किस पर एट को 26 जर्वेरी के से निजासत दीजिए उनकी कोई सिम्हेदारी नहीं है कि आप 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 आप